बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। बहुत ही यूनिक स्टाइल में smoked beef boti रेडी करते हैं जो कि इंतहाई लजीज है। ये beef boti बहुत क्विक रेडी हो जाएगी ऑलमोस्ट 10 मिनट्स में। सबसे पहले स्टोव ऑन कर लें। प्री हीटेड प्रेशर कुकर में 2 टेबलस्पून ज़ैतून का तेल ऐड करें। फिर 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करें। फिर कटी हुई 2 हरी मिर्ची ऐड करें। इन्हें चंद सेकंड के लिए गोल्डन ब्राउन होने तक सौते कर लें। फिर छोटे पीसेस में कटा हुआ 1 किलो बीफ ऐड करें। गोश्त को वॉश करने के लिए एक टिप है, गोश्त को सिरके मिले पानी में आधे घंटे के लिए डिप करके फिर वॉश करें। बीफ को भी 1 से 2 मिनट के लिए भून लें। स्पाइसेस में 2 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून कुटी लाल मिर्च, 1 टीस्पून हल्दी, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, 2 टेबलस्पून किसी भी ब्रांड का कढ़ाई मसाला ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लें। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, स्पेशली नमक। फिर इसमें 2 ग्लास पानी ऐड करें और इसे प्रेशर कुकर में 10 से 15 मिनट के लिए पकने दें। विदाउट प्रेशर कुकर गोश्त को पकने में स्लो टू मीडियम हीट पे 30 से 40 मिनट लगेंगे और पानी की क्वांटिटी भी डबल हो जाएगी, यानी 2 ग्लास और ऐड करेंगे। कुकर की गैस रिलीज़ करने के बाद कुकर का लिड रिमूव करेंगे। दोबारा से स्टोव ऑन करने के बाद इसमें 1 कप योगर्ट ऐड करेंगे। 1 मीडियम साइज स्लाइस कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। प्याज और दही को ऐड करने के बाद चंद सेकंड के लिए दोबारा भूनेंगे। beef boti को स्मोक फ्लेवर देने के लिए बीफ पे फॉइल पेपर रखेंगे। एक कोयले को चूल्हे पे जला लें। जब वो रेड हॉट हो जाए तो उसे टोंग की हेल्प से उतार के फॉइल पेपर पे रख दें। फिर इसमें 1 से 2 ड्रॉप्स ऑयल ऐड करें और फ़ौरन कवर कर दें। 5 मिनट के बाद लिड रिमूव करें और फॉइल पेपर को भी हटा दें। कटे हुए हरे धनिया और कटी हुई हरी मिर्चों के साथ इसे गार्निश कर लें। Super tasty smoked beef boti ready है। इसे डिश आउट कर लेते हैं। इसके ऊपर मज़ीद हरा धनिया और हरी मिर्चें ऐड करें और गर्मा गर्म रोटी या चावल के साथ इसे सर्व करें। आप चाहें तो इसे एज इट इज़ भी खा सकते हैं, रोटी या चावल की भी ज़रूरत नहीं है। ये beef boti इतनी टेस्टी है कि आप इसे लंच में और अपने डिनर मेन्यू में ज़रूर ऐड करेंगे। ये देखें, गोश्त अच्छी तरह से गल चुका है और विदाउट एनी स्ट्रगल हाथ की मदद से बोटी टूट रही है। ये beef boti weightloss में भी बहुत हेल्पफुल है क्योंकि ये बहुत ही कम ऑयल में कुक हुई है। आप इस रेसिपी में बीफ की जगह अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग मटन या चिकन भी यूज़ कर सकते हैं। Eid ul Azha के लिए ये रेसिपी बहुत स्पेशल है। ईद पे मेहमानों के लिए और ईद दावतों के लिए ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। आपके मेहमानों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। ये सुपर टेस्टी रेसिपी अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। मुझे और मेरी फैमिली को दुआओं में याद रखिएगा। Thanks for watching. अल्लाह निगहबान।